नमस्कार दोस्तों, सिपाही भर्ती की सेटिंग में जेल में बंद युवक बन गया शिक्षक, हथकड़ी पहने पहुंचा नियुक्ति पत्र लेने। बड़ा अजीब विडंबना है बिहार की कि सिपाही भर्ती के आरोप में एक युवक जेल में बंद था, फिर क्या था, वह एक शिक्षक बन गया। बिहार में खास करके बीपीएससी द्वारा शिक्षक चुने जा रहे हैं, उसमें वह उत्तीर्ण हो गया। फिर क्या था, उसने हथकड़ी पहने ही नियुक्ति पत्र लेने पहुंच गया। क्या कुछ मामला है, पूरी मामला को हम बताएंगे। दरअसल पूरी खबर के लिए पूरे वीडियो को देखना बेहद ज़रूरी है। दरअसल यह मामला की हम बात करें तो सहरसा का बताया जाता है। पेपर की कटिंग में भी सहरसा का ही जिक्र किया गया है। कहा जाता है कि सिपाही भर्ती में सेटिंग कराने के आरोप में जेल में बंद युवक शनिवार को हथकड़ी पहन कर शिक्षक का नियुक्ति पत्र लेने के लिए बीओ कार्यालय पहुंचा, जहां जांच पड़ताल के बाद बीओ कार्यालय ने उसे नियुक्ति पत्र प्रदान किया। प्रखंड क्षेत्र की हम बात करें तो भटौनी पंचायत निवासी सदर थाना में नामदर्ज आरोपी चंदन शर्मा वर्तमान में मंडल कारागार सहरसा में बंद है। वह बीपीएससी की परीक्षा जब आयोजित की गई थी उसमें वह उत्तीर्ण हुआ है। चंदन ने मंडल कारागार अधीक्षक को आवेदन देकर शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में उत्तीर्ण होने के बाद नियुक्ति पत्र लेने के लिए जेल के नियमानुसार विद्यालय में योगदान देने के लिए गुहार लगाई। जेल के अधीक्षक ने चंदन शर्मा को आवेदन को न्यायालय को भेजते हुए कार्रवाई के लिए आग्रह किया। न्यायालय ने जेल मैनुअल के प्रावधान के अनुसार सुरक्षा व्यवस्था के साथ उपलब्ध कराते हुए चंदन शर्मा को बीओ कार्यालय भेजा। चंदन शर्मा की नियुक्ति पत्र धनपुरा पंचायत के मध्य विद्यालय यानी सिमरटोका में हुई है। इस संबंध में बीओ रंजन कुमार से जब बात किया गया तो उन्होंने साफ कह दिया कि मेरा काम है नियुक्ति पत्र देना, हमने दे दिया है। दरअसल पूरी खबर की हम बात करें तो चंदन शर्मा नाम का एक लड़का है जो बीपीएससी द्वारा उत्तीर्ण हो चुका है, शिक्षक भी बन चुका है। दरअसल उन्होंने जेल अधीक्षक से आग्रह किया कि हमें नियुक्ति पत्र लेने दीजिए। मैनुअल के अनुसार अधीक्षक साहब ने उसको न्यायालय भेजा आवेदन को, तो स्वीकृति मिली और उसे कड़ी सुरक्षा के साथ बीओ कार्यालय पहुंचाया गया, जहां वह अपनी नियुक्ति पत्र लेकर लौटा। दरअसल यही बिहार है, एक शिक्षक भी जेल में रहने वाला बन जा रहा है। नियमानुसार जब तक आप आरोप साबित नहीं होता तब तक आप आरोपी नहीं है। अंत में मेरा नाम वजनलाल कुमार है और आप देसी न्यूज़ के माध्यम से देख रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।